तो जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार chhota trader में। तो जैसा कि कल की वीडियो में बताया हुआ था, अगर आपने देखा होगा कल की वीडियो जो हमने पोस्ट की थी, तो आज डेफिनेटली मज़ा आया होगा। हम आप सभी को इस वीडियो में Nifty फिफ्टी और bank Nifty के बारे में थोड़ा सा चार्ट पे लेके चल के कुछ समझाएंगे। जो भी चीज़ें होंगी सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होंगी। दोस्तों यहाँ मैं अपना कल का होने वाला ट्रेड ट्रेडिंग सेटअप जो है डिस्कस करने का प्रयास करूंगा, थोड़ा सा समझाने का प्रयास करूंगा, जो कि सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए होगी। मेरा इस वीडियो बनाने का उद्देश्य किसी भी प्रकार की बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन के लिए नहीं होगा। दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज़, मेरा कोई पेड प्रीमियम Telegram Channel नहीं है और ना ही कोई पेड व्हाट्सएप ग्रुप है। किसी भी प्रकार का कोई पेमेंट मैं किसी से नहीं लेता हूं। तो अगर मेरे नाम से कोई भी किसी भी प्रकार से कोई भी लुभावना ऑफर देके आप सभी से पेमेंट की डिमांड करता है तो प्लीज़ उसे फ्रॉड समझिएगा और उसे पेमेंट मत करिएगा। अब आप सभी को बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए हम लेके चलते हैं चार्ट पे, जहां पे हमने Nifty फिफ्टी का चार्ट ओपन करके रखा हो। देख सकते हैं यहाँ पे कल के वीडियो में हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा करी हुई थी और मैंने बताया था कि अगर 22,529.85 है, लेकिन राउंड फिगर में हमने 530 किया हुआ था। क्या किया हुआ था? 530। हमारा ये मानना ये था कि इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करती है या फिर गैप अप भी करती है तो इसके ऊपर सस्टेन करती है तो हम कॉल साइड में एंटर कर सकते हैं, यानी कि हम बाइंग पोजीशन बना सकते थे। ठीक है, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। लेकिन हमने यहाँ पे बाइंग पोजीशन इसलिए नहीं बनाई क्योंकि ये ऊपर सस्टेन नहीं की, इसलिए मुझे लगा कि ये गैप अप करी है तो हो सकता है मार्केट चाहे फ्लैट रह जाए या फिर नीचे की तरफ आए। तो मैंने जो रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे बताया था 22,530। सबसे पहले तो यहाँ पे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हमने Nifty फिफ्टी का चार्ट लगाया हुआ है, आप सभी के सामने द्रष्टव्य होगा। इस चीज़ को भी आप सभी लोग फोकस करेंगे। वीडियो को एचडी में लगा के देखेंगे तो डेफिनेटली आप सभी को एचडी क्वालिटी में वीडियो प्रोवाइड होगी। तो आपने देखा कि मार्केट यहाँ पे ओपनिंग कराती ज़रूर है, ऊपर की तरफ जाती है, नीचे आती है, फिर 15 मिनट की एक कैंडल यहाँ पे ये वाला हाई लगाती है 22,530 का। एग्जैक्ट इसी लेवल से मार्केट रिटेस्ट करती है और नीचे की तरफ आके थोड़ा सा फ्लैट रह के फिर उसी में ये गिर जाती है, मतलब रह जाती है, ख़त्म हो जाती है कहने का मतलब। ठीक है, तो बहुत सारे लोगों के प्रीमियम्स भी टिके हुए होंगे, बहुत सारे लोग जो वीडियो देखे होंगे उन्हें डेफिनेटली मज़ा आया होगा। और यहाँ से अगर शॉर्ट हमने किया होता तो, तो अगर प्रॉफिट नहीं होता तो नुकसान भी नहीं होता, मेरा ये मानना। चलिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चूंकि इंट्राडे बेसिस पे ऑप्शन ट्रेडिंग में यही तो एक खास बात होती है मेरे दोस्त की ऑप्शन ट्रेडिंग में अगर आप होल्डिंग करने के चक्कर में पड़ गए तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा कि कितने मिनट पे टाइम फ्रेम पे आपको चार्ट देखना चाहिए या फिर चार्ट कैसे देखते हैं, कैंडल क्या होती है, ये सारी चीज़ें आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड भी कराऊंगा। तो अब यहाँ पे देखिए 38% का जादू हम आप सभी को दिखा देते हैं। देखिए मार्केट कहाँ से गैप अप करी है, यहाँ से गैप अप करी है, ठीक है, यहाँ से ऊपर की तरफ गई है, यहाँ से ऊपर की तरफ गई, फिर रिट्रेस करी नीचे, फिर ऊपर गई। अब देखिए हम अगर फिब रिट्रेसमेंट लेते हैं, यहाँ से उठाते हैं और यहाँ पे हाई पे लगाते हैं। अब हाई पे लगाते हैं तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं, 38% का जो जादू हमने आप सभी को बताया था, जादू क्या एक <laughs> रिट्रेसमेंट लेवल होता है, 38% का मेरा फेवरेट लेवल है और 78% का मेरा फेवरेट लेवल। तो यहाँ से मार्केट जो है एग्जैक्ट 38% से ऊपर की तरफ बाउंस बैक की है। अब ये देखना ये होगा कि अगर इसके नीचे आती है तब तो फिर अगर रिट्रेस करेगी तो 50%, 61%, 78% तक आ सकती है, ठीक है। अदरवाइज अगर इसको क्रॉस करती है, फिर से मैं बता रहा हूँ कि 22,530 के ऊपर अगर निकलती है तो मेरा मानना होगा कि मार्केट फिर से यहाँ पे बुलिश ट्रेंड में होगी। अगर बुलिश ट्रेंड में होगी, टारगेट क्या हो सकते हैं ये मैंने आपको बताया था, आ, या फिर आ, अगला जो रेजिस्टेंस निकल के आ सकता है या फिर जो अगला मेरा लेवल हो सकता है वो होगा 22,600 और इसके बाद 22,680, ठीक है, ये दो लेवल होंगे अगर इसको निकालती है तो। फिर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगा लेते हैं, 600, 680, ये लेवल बीच में 600 का लेवल है अगर ये निकालती है। अदरवाइज 38% के लेवल पर भी हम जो है ये चीज़ मार्क कर लेते हैं। इसके नीचे 78% तक का रिट्रेस लेवल मेरा फेवरेट रिट्रेसमेंट लेवल है, तो इसको भी हम मार्क कर लेते हैं। अब हम कल ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर 22,424 के नीचे आती है तो कहाँ तक, मैक्सिमम 22,321, ये इसके नीचे आती है तो फिर देखा जाएगा कैसे क्या होता है। वैसे फिर इसके नीचे फिर अगला सपोर्ट मुझे ये भी देखने को मिल सकता है और ये भी देखने को मिल सकता है, ठीक है, यानी कि 22,100, 22,100। लेकिन यहाँ आना इतना आसान नहीं है, पहले इन दो रिट्रेसमेंट लेवल को ब्रेक डाउन करेगी तब, अदरवाइज इसको ब्रेक करके फुर होना होगी तो हो जाएगी। इतनी चीज़ें समझ में आ गई, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अब हम bank Nifty के चार्ट पे आप सभी को लेके चलते हैं। यहाँ पे bank Nifty गायब हो गया, मैं फिर से यहाँ पे चलो सिंबल सर्च कर लेता हूँ, ऐड कर लेता हूँ bank Nifty. Bank Nifty का इंडेक्स यहाँ पे ऐड कर लिया।
ये देखिए bank Nifty डे के टाइम फ्रेम पे मैंने कुछ चीज़ें आप सभी को बताई थी, लेकिन चूंकि इंट्राडे बेसिस पे डे के टाइम फ्रेम पे चार्ट लगाता हूँ, उसके बाद मैंने ये चीज़ें आप सभी को कुछ बताई थी, समझाई थी। पोजिशनल वालों के समझ में आई होंगी और आनी भी चाहिए। हम इसको लेके चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, ठीक है, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके चलते हैं ताकि कल के ट्रेडिंग सेशन में हम क्या कर सकते हैं इस चीज़ को थोड़ा सा डीपली देखने का प्रयास करेंगे या फिर कर सकते हैं। तो चार्ट को थोड़ा सा बड़ा करेंगे हम। सबसे पहले ये सारे के सारे लेवल यहाँ से हटाएंगे, हालांकि इंपॉर्टेंट लेवल हैं, हम आ, आप सभी अपने चार्ट पे ड्रा करके रख भी सकते हैं, ठीक है। यहाँ से एक ट्रेंड लाइन हम ड्रा करना है, कहाँ से, और ट्रेंड लाइन क्या एक हम पैरेलल चैनल ही क्रिएट कर रहे हैं। इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट को कनेक्ट करते हैं और ये ये मार्क करते हैं, ये चीज़, ठीक है। इस तरीके से मार्किंग करी। आज का जो हाई लगा हुआ है वो रेजिस्टेंस होगा छः सौ चालीस, सैंतालीस हज़ार छः सौ चालीस। एक सेकंड में यहाँ से भी थोड़ा सा देख लेता हूँ, ये एक्सटेंशन का टूल है। हम्म एग्जैक्ट मेरा जो मानना है ये सेवेंटी एट परसेंट वो एक्सटेंशन है, तो forty seven thousand forty seven thousand eight hundred का ये रेजिस्टेंस हम मान के चलेंगे, क्योंकि एक बार यहाँ से भी हम देख रहे हैं सेवेंटी एट से नीचे की तरफ आई है, हालांकि ये जो है फिर से रेजिस्टेंस हो सकता है। इसके ऊपर अगर निकलती है तो हम मान के चलते हैं ये कौन सा लेवल है, forty eight thousand three hundred forty four, इस पर एक हम मार्किंग कर लेते हैं ये चीज़, ठीक है। और इसके नीचे इस चीज़ को अब हम इसको कर देते हैं डिलीट, ठीक। ये चीज़ फिर से अगर नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं। मेरा जो मानना है forty seven thousand three hundred eighty eight ये वाला level, forty seven thousand eight hundred, forty eight thousand three hundred forty, ये अगर इसको ब्रेक करता है forty seven thousand three hundred eighty के लेवल को ब्रेक करता है, नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देता है, तो सैंतालीस हज़ार का लेवल।
नौ सौ चौंसठ का है, छियालीस हज़ार नौ सौ चौंसठ, लेकिन सैंतालीस हज़ार, forty seven thousand, forty seven thousand का लेवल लेके चलेंगे। हालांकि ये एग्जैक्ट पॉइंट है, पचास चालीस पाँच पचास पॉइंट का तो हम बफर लेके चलते ही चलते हैं bank Nifty में। आप सभी के लाइक्स आने चाहिए वीडियो पे, अदरवाइज मज़ा नहीं आएगा तो फिर वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा मेरे दोस्त। काफ़ी डिमांड के बाद फिर से मैं स्टार्ट किया हूँ, तो आप ऐसा कीजिए कि आप भी मेहनत कीजिए थोड़ा सा हमारे लिए, शेयर लाइक सब्सक्राइब करते रहिए और लोगों को ये जागरूक ज़रूर कीजिए कि भैया मैं किसी से पैसे नहीं लेता हूँ, तो मेरे नाम पे कोई अगर पैसा मांगता है तो उसे पैसे मत दे। मेरा जो Learning Group है Telegram Channel, वो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं। अदरवाइज़ कोई दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, हम आप सभी के कमेंट्स भी रीड किया करते हैं, डेली बेसिस पे मिलते भी हैं। सैटरडे संडे प्लान किया हूँ लाइव भी आने का, और जो लर्नर्स ग्रुप है तो उस पर भी जूम से कनेक्ट होने का प्रयास कर रहा हूँ और होऊंगा। लर्नर्स ग्रुप कोई पेड ग्रुप नहीं है, वो उन लोगों के लिए है जिन्होंने मेरे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन किया हुआ है धन में और वो ट्रेड करते हैं, ठीक है। तो आप सभी को कोई डाउट हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी हैं, आप कनेक्ट हो सकते हैं मेरे साथ। शर्ते किसी फेक ग्रुप में मत ज्वाइन हो जाइएगा और ना ही किसी फेक लोगों से चैट करने लगिएगा, ठीक है। ऐसे ही प्यार आशीर्वाद बना रहे हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye, all of you.